नमस्कार दोस्तों, स्वागत है एक और नई वीडियो में। मेरा नाम है प्रदीप, आप देख रहे हैं Technology up. दोस्तों, आप सभी ने जो है Online gaming पर जो है नई TDS जो पॉलिसी आई है सरकार की, उसके बारे में तो सुना ही होगा। तो आज की इस वीडियो में इसी टॉपिक पर बात करेंगे कि सरकार की जो नई Online gaming पर जो है नई TDS जो पॉलिसी आई है उसमें कितना परसेंट TDS आपको पे करना पड़ेगा, है ना, और जो है कैसे आप refund ले सकते हो। पाँच छः क्वेश्चन का आंसर मैं आपको इस वीडियो में दूंगा, जिससे कि आपके सारे डाउट क्लियर हो जाएंगे। तो चलिए वीडियो में आगे बढ़े उससे पहले वीडियो को लाइक कर दो और आगे भी इस तरह की हेल्पफुल नॉलेज वीडियो पाना चाहते हैं तो चैनल को सब्सक्राइब जरूर कीजिएगा। अब वीडियो में आगे बढ़ते हैं। तो सबसे पहला क्वेश्चन ये है कि नई TDS policy क्या है। तो नई TDS policy जो है एक अप्रैल 2023 से लागू हो गई है। सरकार की जो नई TDS policy है इसके अनुसार अगर आप किसी भी प्लेटफॉर्म पर जो है Online game खेलते हो और आपकी जो विनिंग अमाउंट रहती है उसको अगर आप विड्रॉ करोगे तो उस पर जो है तीस परसेंट जो है थर्टी परसेंट TDS लगेगा। थर्टी तीस परसेंट TDS काट के ही जो है आपके अकाउंट में पैसा आएगा। अब यहाँ पर देखिए, किसी भी प्लेटफॉर्म पर जैसे कि आप एमपी, MPL पर जो है गेम खेलते हो, ठीक है, Online game खेलते हो, तो MPL की जो भी गेम की एंट्री फीस रहती है, जो भी आप अमाउंट डिपॉजिट करते हो, तो एंट्री फीस और डिपॉजिट जो अमाउंट रहती है उसको हटाकर, उसको रिमूव करके जो भी आपकी विनिंग अमाउंट रहती है उसको जब आप विड्रॉ करोगे तो उस पर जो है तीस परसेंट यानी कि थर्टी परसेंट जो है TDS लगेगा। और ये तभी लगेगा जब आप विड्रॉ की रिक्वेस्ट सबमिट करोगे। अगर आपका जो पैसा है MPL के वॉलेट में या फिर किसी दूसरे प्लेटफॉर्म पर Online game खेल रहे हो उसके वॉलेट में है, विड्रॉ की रिक्वेस्ट आप सबमिट नहीं कर रहे हो, तब किसी प्रकार का कोई भी जो है TDS चार्ज नहीं लगेगा। तो कहने का मतलब ये है कि एंट्री फीस और डिपॉजिट फीस हटाकर रिमूव कर कर जो आपकी विनिंग अमाउंट रहती है उसको विड्रॉ करने की जब रिक्वेस्ट सबमिट करोगे तो उस पर जो है तीस परसेंट TDS लगेगा। अब बात करते हैं क्वेश्चन नंबर टू की, क्या MPL जो है TDS चार्ज कर रहा है? नहीं भाई, बिल्कुल भी नहीं। सरकार की ये जो है नई TDS policy है, तो MPL जो है आपके बिहाफ पर जो है TDS काट के सरकार को पे कर रहा है। जैसे कि हम आईटीआर पे करते हैं, इनकम टैक्स से सरकार को देते हैं, तो सेम ऐसे ही जो है MPL जो है आपके बिहाफ पर TDS काट के सरकार को दे देता है। तो MPL जो है किसी भी तरीके से जो है ये TDS का पैसा अपने पास नहीं रखता। जो आपका TDS कटता है वो TDS का जो पैसा है वो सरकार के पास जाता है। क्वेश्चन नंबर टू क्लियर हो गया होगा। अब बात करते हैं क्वेश्चन नंबर थ्री की। क्वेश्चन नंबर थ्री ये है कि मेरा जो है TDS कट गया है, इसका क्या प्रूफ है, क्या मेरे को कोई जो है सर्टिफिकेट मिलेगी? तो हाँ भाई, MPL की तरफ से आपको जो है सर्टिफिकेट दी जाएगी। MPL Pro app पर जो है अपना पैन कार्ड नंबर पैन कार्ड अपडेट करने पर आपका जो फॉर्म है 26 एएस हर क्वार्टर के एंड में अपडेट हो जाएगा। MPL जो है वो आपको हर क्वार्टर के एंड में जो है एक TDS जो है सर्टिफिकेट भी देगा, जिसमें आपके जितने भी TDS जो है डिडक्ट हुए हैं उसकी सारी डिटेल जो है मेंशन रहेगी। तो आपको जो है TDS सर्टिफिकेट भी मिलेगी, उसमें पूरा लेखा जोखा रहेगा जितना भी आपका TDS कटा है। अब यहाँ पर बात करते हैं क्वेश्चन नंबर फोर की, क्या हर बार जो है विनिंग निकालने पर मेरा TDS कटेगा? तो इसका आंसर है नो, TDS ओनली अप्लीकेबल है जो विनिंग अमाउंट रहती है उस पर। मतलब कि एक फाइनेंशियल ईयर में जो आपके नेट विनिंग होगा वो हर विड्रॉ के बाद जो है रिकैलकुलेट होगा। इसको समझने के लिए जो है एक स्टैंडर्ड फॉर्मूला है, यहाँ पर मैं आपको स्क्रीन पर दिखा रहा हूं। Net winning equal to total withdraw in financial year, total deposit in financial year plus net winning which have already suffered TDS during the financial year plus opening balance as of first April रात के 12 बजे तक। आपका जो है हर फाइनेंशियल ईयर का जो कैलकुलेशन है और जो ओपनिंग बैलेंस है फर्स्ट अप्रैल को रात के 12 बजे जो है ऑटोमेटिक जो है रीसेट हो जाएगा। और हाँ, एक और बात, अगर किसी विड्रॉ के बाद उस फाइनेंशियल ईयर में अगर आपका नेट लॉस है तो आपका TDS अमाउंट जो है उसके हिसाब से अपडेट हो जाएगा आपके नेक्स्ट विड्रॉ रिक्वेस्ट डालने पर। अब यहाँ पर जो है क्वेश्चन नंबर पांच की बात करते हैं। अगर मैंने ज्यादा जो है TDS भर दिया तो, तो इसका आंसर ये है कि भाई ये ओनली एक सिचुएशन में ही होगा। अगर आपके विड्रॉ सबमिट करने के टाइम पे नेट विनिंग जो है पर फाइनेंशियल ईयर के एंड में जो है आप लॉस में है तो फाइनेंशियल ईयर के एंड में थर्टी फर्स्ट मार्च रात 12 बजे आपका जो फाइनल TDS है वो कैलकुलेट होगा आपके फाइनेंशियल ईयर के नेट विनिंग के आधार पे। जब आप जो है अपना आईटीआर फाइल करेंगे तो आपका जो पूरा TDS है वो एडजस्ट किया जाएगा आपकी टैक्सेबल विनिंग पे। और हाँ, अगर किसी सिचुएशन में आपका TDS ज्यादा काट लिया जाता है तो आप वो जो है आईटीएस फिलिंग के टाइम तो आप उसको जो है क्लेम कर सकते हो। MPL आपको जो है एक TDS जो है सर्टिफिकेट देगा जिसको आप यूज कर सकते हो जब आप आईटीआर फाइल करोगे उस समय। अब यहाँ पर जो है क्वेश्चन नंबर छह आता है, यहाँ पर बात करते हैं कि क्या कोई लिमिट अमाउंट है जिसमें TDS लगता है। तो भाई देखिए, इस पर किसी भी तरीके का कोई भी लिमिट नहीं है। इनकम टैक्स एक्ट 1962 के सेक्शन 194 बीए के अनुसार रियल मनी गेमिंग के TDS पे जो है कोई लिमिट नहीं है। आपके हर विड्रॉ रिक्वेस्ट पर जो है TDS लगेगा अगर आपकी विनिंग अमाउंट जो है पॉजिटिव है तो। अब यहाँ पर बात करते हैं TDS refund की। तो what is a TDS refund in MPL. MPL पर जो है आपको इंस्टेंट जो है TDS जो आपका कटेगा वो refund आपको मिल जाएगा। तो क्या है, कैसे मिलेगा, तो यहाँ पर मैं आपको बता दूं कि देखिए MPL जो है आप सभी गेमर्स के लिए लेके आया है शानदार ऑफर, शानदार न्यूज TDS refund का। तो जब आपकी जो विनिंग अमाउंट रहती है उसको अगर आप विड्रॉ करोगे तो जैसे आप विड्रॉ करोगे तो जो TDS डिडक्ट हो जाता है वो वापस आपको तुरंत इंस्टेंट जो है वापस मिल जाएगा। कहां पर, MPL का जो कैश वॉलेट है वहां पर। आपकी जो विनिंग अमाउंट रहती है वो पॉजिटिव में है, उसको आप विड्रॉ करते हो तो जैसे ही उसको विड्रॉ करने की रिक्वेस्ट सबमिट करते हो तो TDS जैसे ही कट जाएगा तो वो TDS है आपको इंस्टेंट जो है MPL का जो कैश वॉलेट रहता है वहां पर आपको मिल जाएगा, जिसको आप यूज कर सकते हो गेम खेलने के लिए। अब यहाँ पर बात आती है कि जो TDS refund है ये आपको कैसे मिलेगा। तो MPL TDS refund को activate करने के लिए आपको वॉलेट में जो है एक रुपया डिपॉजिट करना पड़ेगा और जैसे ही TDS refund activate हो जाएगा उसके बाद जितनी भी अमाउंट आप विड्रॉ करोगे नेट विनिंग अमाउंट और उस पर जितना भी TDS लगेगा वो पूरा का पूरा TDS जो है आपको इंस्टेंटली आपका जो वॉलेट रहता है कैश वॉलेट उसमें जो है MPL दे देगा, उससे आप जो है गेम खेल सकते हो। और यहाँ पर देखिए मैं आपको बताना चाहूँगा कि महीने में आप जो है पाँच विड्रॉ करोगे तो पाँच विड्रॉ पर ही आपको जो है अप टू एक हज़ार रुपये तक आपको जो है TDS refund मिलता है और जो है आपकी जो नेट विनिंग अमाउंट रहती है उस पर ही जो है TDS आपको refund मिलेगा। तो ये बात आपको जरूर ध्यान देनी है। तो भाई इंतजार किस बात का है, टैक्स का डर हटाओ। MPL है इंडिया का सबसे सेफेस्ट जो है गेमिंग प्लेटफॉर्म, जहां पर आपको TDS refund भी मिलता है और जो है टैक्स का डर भी आप भूल जाओ और जो है बड़ा खेल जाओ। MPL का जो लिंक है वो मैंने वीडियो के डिस्क्रिप्शन में दे दिया है, अगर आपको यूज करना तो कर सकते हो। तो बस आज की वीडियो में इतना ही था। आशा करता हूँ ये वीडियो आपको पसंद आई होगी। अगर आपके मन में कोई डाउट रह गया है, कुछ पूछना चाहते हो तो कमेंट बॉक्स में कमेंट कर देना। मैं पूरी पूरी कोशिश करूंगा आपका जो भी सवाल रहे, कमेंट रहे, उसका आंसर देने की। मिलते हैं जल्द एक और नई जानकारी, एक और नई इन्फॉर्मेशन के साथ। अपना ख्याल रखेगा। बाय बाय, टेक केयर।